अपना ब्रेक अप हो जाने के बाद एक लड़की को सूपर पाउर मिल दिया जिसो टाइम को स्टॉप कर सकता है टाइम स्टॉप करकर लोगों के साथ वो कुछ भी कर सकता था हेलो फ्रेंड्स इसी कंसेप पर बेस्ट आज मैं आपको कैश बैक ये 2006 की एक फैंटेसी रोमेंस हॉलिवड मुवी एक्स्पेन करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो अच्छ लगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा बिना किसी तरीके एक्स्पेनेशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होते हम हमारे मेन क्यारेटर बेन का प्रेकप देख सकते हैं जिस लड़की से उसका प्रेकप हो रहा था सूजी कि उसकी फर्स गर्फेंड थी उसके साथ बिताए हर पल उसे याद आ रहे थे वर्णर करता है कि उसका प्रेकप हुआ कैसे एक पल में तो एक साथ थे एक दुसरे को आई लवी पूल रहे थे और नेक्स्ट वीक सूजी किसी और के साथ थी तो शायद उसको भी आई लवी पूल रहे होगी पर इसका कोई भी मिनिंग नहीं है बेन के फ्रेंड का नाम था शौन शौन उसे समझाने की कोशिश करता है उसे सिर्फ एक बेटर आप्शन मिल गया इसी वज़े से उसके पास हो चलीगे उसके बारे में तुमें जादा सोचना नहीं चाहिए तुम किसी ब्यूटिफुल से लड़की को टेट करो फिर सुजी को जेलस लगेगा और तुमारे पास हो वापस आ जाएगी शौन का लड़कियों के साथ एक्सपिरियंस बहुत ही घटिया था हर लड़कियों से मार कर चली जाती थी तो उसके एड़वाइस बेन नहीं ले सकता शौन आर्टिस बनना जाता है जब भी उसकी ड्रॉइंग लास होती थी तो हमेशा लड़कियों कोई ड्रॉख करता था हमेशा उसे सुजी की याद आती रहती थी एक रात उसने उसे कॉल किया उसने पूछा कि क्या हम फिर से एक साथ रह सकते हैं सुजी ने उसे मना कर दिया वो दिन रात अपने बेड में पड़ा रहता था सुजी के जाने के बाद जैसे उसको ऑक्सिजन चला गया था स्लोली स्लोली उसकी नीन भी चली के उसने सोने का बहुत ट्राय किया पर फिर भी वो कर नहीं पाया अब सेडनली उसके पास एट एक्स्टा आवर्स थे वो अलग-अलग चीजे ट्राय करता था पर फिर भी टाइम पास नहीं होता था वो कुछ भी करे सुजी की याद हमेशा उसके साथ रहती थी एक राद वो ग्रोसरी लेने के लिए क्या हुआ था वहाँ पर नोटिस देखता है कि उन्हें काम करने के लिए स्टाफ की जरुवत थी बेन को नीन नहीं आती तो आठ एक्स्टा गंटे बिताने के लिए यहाँ पर वो जॉब कर लेता है वहाँ कि जब मैनेजर को उसने देखा तो मैनेजर पहले फुटपॉल का प्लेयर हुआ करता था अब यहाँ का मैनेजर है यह देखकर बेन रियलाइज करता है कि लाइफ इसी तरीके से बहुत फास्ट गुजर जाएकी पर इसके लिए वो कुछ कर भी नहीं सकता बेन के साथ एक लड़की काम करती थी इसका नाव था शैरन बेन ने नोटिस किया कि उसका मैनेजर शैरन के साथ बहुत ही अजीब तरीके से पेश आता है शैरन कोई बात अनकमफरडबल लगती है अपना जॉब करते हुए बेन ने हमसे कहा कि हाँ सुपर मार्केट में टाइम बहुत ही स्लोली जाता है इसको ज़रा फास्ट करने के लिए हम एमपलोईज अलग-अलग चीज़े करते है हर एक की अलग-अलग मेथ़ड है यसे शैरन कभी भी टाइम नहीं देखती है जब वो बाच देखती है तो टाइम बहुत स्लो गुजरता है इस वज़े से हमेशा उसे कवर अप करकर रखती है यहां काम करने वाले उसके और दो फ्रेंड से पैरी और मैट यह हमेशा एक दुसरे के साथ गेम्स केलते रहते है कभी यह शॉपिंग मॉल में रेस लगाते है तो कभी लड़कियों के सामान में कुछ अलग सी चीज़े रख देते है इसी तरीके से हर कोई टाइम पास करता था और बेनने का मेरा तरीका कुछ अलग ही है जब उसका ब्रेक अब हुआ तो उसके लिए टाइम गुजरना बहुत ही हाड़ था तो एक सुपर पावर उसमें आ कई यह सुपर पावर थी टाइम को स्टॉप कर पाने की वो अपनी पावर से सब को स्टॉप कर देता और सारी चिसे घूमने लग जाता सुपर मार्केट की सारी ब्यूटिफुल लड़कियों को नोटीस करता था उसे लगता है कि लड़कियों में अलग से ही पावर होती है वो जब छोटा था तो एक फॉरें स्टॉटरर उनके घर में रहने के लिए आई हुई थी वो बहुत ही ब्यूटिफुल थी वो हमेशा उसे ही देखता रहता था बेन जब यह टाइम स्टॉप करता था तो हमेशा लड़कियों की न्यूट ड्राइंग करता था उसने एक नॉवल में पढ़ा था कि लड़कियों को पेंटर के साथ अफेर करना अच्छा लगता है क्योंकि उनकी ब्यूटि जैसी है वैसी हो देख सकते है ऐसे भी बेन ड्राइंग करते हो अपना टाइम गुजरता था और जब वो अनपॉस करता तो बहुत सारा टाइम गुजर जाता अगली दिन बेन से मिलने के लिए उसका फ्रेंड शौन आया शौन को बता था कि अब भी बेन अपने इस गर्फरेंड के बारे में सोच रहा है वो उसे कहता है तुम्हें जल से मुवाउन करना चाहिए शौन हमेशा उसे यही बात कहता रहता है तो इस मुवमेंट को भी वो पॉस कर देता है शौन में बेन और शौन ये पच्पन से बहुत अच्छे फ्रेंड्स था है जब शौन की मदर घर से चली जाती तो दोनों मिलकर न्यूड मैगजिन्स देखते है एक दिन चब बे दोनों देख रहे थे शौन की मदर वापस आके वो इन दोनों की फ्रेंड्शिप को अलग ही समझती है आज शौन बेन से कह रहा था तो मैं स्ट्रिप क्लब विगरा मेरे साथ चलना चाहिए सुनकर बेन को अपने बच्पन का एक किसा याद आता है उनकी स्टेट पर एक लड़की थी जो पैसो के लिए न्यूड होती थी ये सारे फ्रेंड्श लाइन लगा कर उसे मिलने के लिए जाते थे इसके बाद हम देखते है अगले दिन बेन और शेरन की नजरों से नजरे मिली थी लॉकर रूम में शेरन को जरा भुक लगी थी तो बेन का सैन्विच मांग लेती है सैन्विच का पिकल शेरन के गाल पर लग गया था जैसे कि बॉल्लोड मुवीस में होता है वैसे एक रोमैंटिक सा इनका मुमेंट हुआ ये मुमेंट बेन जाने नहीं देना चाता था इसे फ्रीज करकर रखना चाता था पर शेरन चली के तो कुछ भी कर नहीं पाया उसे अच्छा लग रहा था कि सुजी से मुवान करकर अब वो शेरन को लाइक करने लगता है तिभी उसके फ्रेंड ने डिसकस कर रहे थे मैट कहता है आज मैंने शेरन को टेट के लिए पूछा मैट इसके लिए बहुत एकसाइट था पर बहुत बुरा लगता है बेनम से कहता है हमेशा मेरे साथ ऐसे चीज़े होती रहती है तो जिसको भी लाइक करता है उससे दूर चले जाते है वह जब छोटा था तो अपनी टीचर को लाइक करता था पर टीचर के साथ कुछ भी हो नहीं सकता उसकी और एक लास्मेट थी जिसको बहुत लाइक करता था एक दिन उस लड़की का एक्सिडन्ट हो गया उसके प्लास्टर पर हर कोई ग्राफिटी बनाता था Ben हमेशा उसे देखता रहे था तो उस लड़की ने उसे अप्रोच किया Ben ने भी अपनी सिगनेचर उस प्लास्टर पर बनाई जब उस लड़की का प्लास्टर निकला, तो उसका पूरा हाथ हेर से भर गया था, सब लोग उसे चिडाने लग गए, वो अखिली पड़ गई थी, तो बेन उसके पास आकर बेटा, कहा कि तुम जैसी हो वैसे ही ब्यूटिफूल हो, इसके बाद एक गल्फरेंड बॉइफरे नहीं करता, अगली दिन बेन ने उसका बहुत वेट किया, पर वो आई ही नहीं, बाद में उसे पता चला, कि उस लड़की का ट्रांस्वर हो गया है, फिर से हम प्रेज़न में देखते हैं कि बेन और शान बात कर रहे थे, बेन ने शारन के बारे में शान को बता है, पर वो कि वो और शारन कल रात इंटिमेट हुए, बेन का दिल तुच जाता है, इसे मुवमेंट पर उनके मैनेजर उनके पास आए, कहते है, मेरे एक ओल्ड फ्रेंड के साथ मैने बेट लगाई थी, उसके टीम के साथ हम सब को मिलकर फुटबॉल खेलना है, इस फुटबॉल मैच पर मैट को सपोर्ट करने के लिए शारन भी आई हुई थी, इन मेंसे किसी को भी फुटबॉल केलना आता नहीं था, तो बहुत ही बुरी तरीके से हार रहे थे, उपसिट टीम के 26 गोल हो गए थे, उनके 0 ही थे, बेन को बोर होने लग जाता है, तो टाइम को फिर से उसने स ज़्यादा सेफ लगता है, कोई भी उसे डिस्टब नहीं कर सकता, वो कैफिटेरी में गया, तो अचानक से उसे कुछ आवाज आई, वो असपास देखने लग जाता है, एक आदमी अनफ्रीज होकर वहाँ से भाग गया, बेन सिर्फ अकिला नहीं है, जो टाइन स्टॉप क करकर घूम फिर सकता है, घूम फिर कर बेन फिर से मैच में वापस आया, इनका लास्ट कोल था, तो मैट ने जोर से फुटबॉल को किक किया, तो मैनेजर की ना को तोड़ देता है, वो से होस्पिटल लेकर गया, बेन को कहकर जाता है कि शारन को घर छोड़ देना, बेन और और शारन फिर कॉफी के लिए आए, बेन शारन से पुछता है कि तुम और मैट डेट करे हो, शारन ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है, हम सिर्फ as a friend से movie देखने के लिए गए हुए थे, बेन को ये बात सुनकर अच्छा लगा, शारन का एक boyfriend था, उससे break up किये हुए उसे 6 मेने कुजर चुके है, बेन भी अपने break up के बार में उसे बताता है, एक दूसरे को और भी जान लेते हैं, शारन ने कहा कि नाइट में में Spanish सीखती हूँ, उसे अलग-अलग places घुमना है, वहाँ के लोगों के बार में जान लेना है, Spanish सीखने के बाद शायद उस पेन में जाकर व किसी भी शनों का, शारन ने कहा कि मैं हमेशा एक आर्टीस से मिलना चाहती थी, वो वर्ल्ल की किसी भी चीज में ब्यूटी देख सकते हैं, ये बास शारन को बेन की बहुत अच्छी लगी, बेन ने शारन को घर पर छोड़ दिया, ये दोनों किस करने वाले थे, पर ये सही कि एक ओफिशल डेट थी, मैनेजर ने बेन को बुला, कहा कि बड़े पर एक सप्राइस टीपर भी होनी चाहिए, इसका इंतजाम तुम करोगे, बेन को पता नहीं था कि हो कैसे करेगा, पर वो शान की हेल्प लेता है, शान को इन सब चीजों के बारे में बहुत ही अच्छ करता, ऐसे कुछ दिन बीट गए, और कल मैनेजर का पड़े था, शारन बेन से पुछती है, क्या तुम अब भी मेरे साथ डेट पर चलना चाहते हो, बेन कहता कि आफकोस चलना चाहते हो, जाते वक्स शारन बेन को प्रोपरली किस कर कर गए, इतने दिन तो बेन को नीन नही पर आज रात वो बहुत सोया, उटने के बाद उसे एक आर्ट गैलरी से कॉल आता है, बेन के बिक्चर्स उन्हें बहुत अच्छे लगे थे और उसे मिलने के लिए बुलाया हुआ था, बेन इसके लिए बहुत ही एक्साइडेड हो जाता है, पर इस सिर्फ उसके फ्रेंड की हुई स्ट्रीपर भी आई हुई थी, यह वही स्ट्रीपर थी जो शॉन और बेन बच्पन में देखने के लिए जाय करते थे, शॉन मोके का फायदा उठा कर उसे डेट के लिए पूछ लेता है, शॉन हमेशा लड़कियों से कुछ भी गलच चीज़े बोलता था, पर यह लड़कियों से बच्पन से जानती है, तो कोई भी प्रॉल्म नहीं आएगा, शायद उसकी भी लोड़ स्टोरी यहाँ से स्टार्ट हो जाएगी, पार्टी में बेन जरा वाश रूम के लिए जाता है, तो वहाँ पर सुजी पी थी, सुजी को बेन को शारन के साथ देखकर जरा बुरा लगा था, वो रियलाइस करती है कि बेन उसके लिए पर्फेक्ट था, तो उसे फिर से पाना चाहती थी, बेन उसमें कोई भी इंटरेस्ट नहीं दिखा था, इसे के पैरलल में हम देख सकते हैं, मैनेजर शारन से बात करने लग गया, उसे हरास करने लग जाता तो शारन इस पर गुस्सा आओके, और यहां से निकलने लग गे, उसने जब उपर बेन और सुजी को देखा, तो उसी मुमेंट पर सुजी बेन को किस कर रही थी, अगली मुमेंट पर बेन ने उसे जटक दिया था, पर शारन ने देखा ने, वो गुस्सें में यहां से चल बेन रियलाइस करता है कि शारन को क्या लगा होगा, उसने टाइम को स्टॉप कर दिया, सोचा कि शारन को क्या बताएगा, पर कुछ भी हो सोच नहीं पाता, ऐसे उसने दो दिन तक टाइम को स्टॉप करकर रखा था, अनपॉस्स करने के बाद भी हो शारन को मना नहीं पात तो Ben actual में अपना सब आर्ट लेकर उस आर्ट गैलरी में चला जाता है वहाँ के एजन्ट से उसने बात की तो उसके कोई भी appointment नहीं थी पर एजन्ट उसकी drawing देख लेता है उसे drawings बहुत ही पसंद आई वो Ben को opportunity देते है और अब उसका एक art show होने वाला था इसका invitation Ben Sharon को देखर आता है इस exhibition ने Sharon की Ben ने जो भी drawings बनाए थी सिर्फ यहीं लगाए हुई थी यह सब कुछ बहुत ही beautiful था Ben से एक art के agent बात करने लगे कहती है मुझे तुम्हारी drawings बहुत ही पसंद आई वो New York से थी उसे बहुत बड़ी opportunity दे सकती थी बात करते हुए Ben ने नोटिस किया कि Sharon भी यह show देखने के लिए आई हुई है यह art agent उसे पूछ रही थी कि future में तुम क्या करना चाहोगे Ben कहता है कि मुझे South America में जाकर travel करकर drawing करनी है actual में Sharon का dream था कि उसे South America में travel करना है तो Ben भी उसी के साथ travel करकर draw करना चाहता था Sharon उसकी सारी drawings देखकर Ben को maaf कर देती है Ben फिर से उसे sorry कहता है पर Sharon ने कहा कि painting देखकर मैं सब कुछ समझ गई हूँ Ben ने पुछा कि क्या तुम मुझे पर trust करती हो Sharon ने कहा कि हा करती हूँ Sharon को उसने आग बन करने के लिए कहा उसे किस करता है और उसी moment पर उसने time को stop कर दिया अब जब time stop हो गया था तो Ben के साथ Sharon भी आसपास घुम सकती थी बाहर स्नो गिरा था तो Sharon को Ben बाहर लेकर आया इसी में उसकी किस करते है और इसी के साथ इनकी love story स्टार्ट हुई Ben हम से कहता है लाइफ में बहुत सारी moments होते है जो ऐसे ही चले जाते है पर अगर आपको लाइफ की beauty को appreciate करना है किसी के प्यार में पढ़ना है तो एक बार ज़रा रूख जाओ इस moment को appreciate करो कभी भी उन्हें जाने मनतो इसे एक beautiful message के साथ इस movie end हो जाती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे like कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आते रहता हो तो प्लीज इस channel को subscribe कर दीजे और bell notification icon दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमई के साथ तब तक एले thank you और आप अपने आपका खैल रखिये